जो असलामु अलेकुम वरहमतुलाहिव बरकातों मैं हुसेनी पब्लिक हाइ स्कूल की युकेजी चमात की अर्द मौलमा हूँ आज की इस क्लास में आपका खुशामदीद है आज की इस क्लास में हम युकेजी चमात के टर्म अवल का सबक पढ़ानी जा रहे हैं तो हम आज की क्लास शुरू करते हैं प्यारे बच्चों जो आज का हमारा उन्रान है वो है तश्दीद तश्दीद जिस हरुफ के उपर तश्दीद हो तो वो दो मर्तवा पढ़ा जाता है और लिखने में एक ही बार लिखकर उस पे अलामत तश्दीद लगाए चाती है जैसे मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए लिखूँगी कुट्टा कुट्टा मैंने लिखा इसके उपर मैंने तश्दीद ला दी और इसको समझाने के लिए मैं फैला के जा तोड़ गे लिखूँगी तोड़ गे कीर टे कुट्ट टे अलिफता कुट्टा कुटा, यहां पर मैंने यह समझाने के लिए फैला की लिखा कुटा, तो जहां पर भी यह जो सरुख के ओपर तश्दीद आता है, यहां पर तश्दीद आ गया तो वो हुरुख दो बार इस्तिमाल होता है, इसी तरह से मैं दूसरा लिखूंगी, बिल्ली, बेगे नीचे जीर उपर, लाम के उपर, इस लाम की जो आवाज है, तो यह दो बार भी करती है, लाम के उपर मैंने तश्दीद आ दी, इसको मैं तोड़ के लिखूंगी, बे, लाम, लाम, छोटा ही हो गया, बिल्ली, इसी तरह से, प्यारे बच्चों, और एक में मिशालियां पे दूँगी, जैसे, रसी, सीर के उपर तश्दीद, क्योंकि इस खरूफ की यह दो बर, इसकी आवाज इस्तिमाल होती है, तो इसी को मैं तोड़ गया लिखूंगी, या पहला की, रे, सीन, सीन, छोटाई, रसी, इसी तरह से, आपकी किताब में ऐसे बहुत सारी अलफाज शामिल हैं, जिनकी आपको मश्चिद करने हैं गर में, तो इसके बाद और एक, मिसाल, पत्ता, पत्ता को जो मैं तोड़ के लिखूंगी, आप उस समझाने के लिए, पेटे पर, ते लिफ, ता, पत्ता, तो प्यारे बच्चों, इसी तरह से, आपकी जो किताब हैं, उर्दू किताब, उसमें आप पेज नबर 24 देखिए, प्यारे बच्चों, तो आप आपने बुक का पेज नबर 24, देखिए, वहाँ पे दिया गए है, तशदीर लगा करनाम लिखे, दिए अन देगे तस्वीरों से, तशदीर लगा करनाम लिखे, यहाँ पर पहला इंःना रही से दिया है, पत्ते, ते के उपर इंहोने इक तशदीर डाल दी है, मतलब ते की आवाज दो बार इस्तिमाल होती है इसी तरह से यहाँ पर है यह है रसी तो हम यहाँ लिखेंगे रे सीन यह सीन के ऊपर तश्दीर आएगा क्योंकि रसी सीन के आवाज दो बार निकलती है इसी तरह से बिल्ली लाम के ऊपर तश्दीर आएगा यह हैं, यहां पे हैं यह एक कुत्ता देखें उपर तस्दीर आएगा यह है कवा कि यह बॉट, लिफ़ॉट के उपर आएगा तस्दीर इसी तरह से है अरलो यहां पे बेटा लाम के उपर तस्दीर आएगा यह है लच्टू शबाज बेटो यहां पर तेके उपर तश्दीद आएगा इसी तरह से है मुन्नी मुन्नी नूर की आवज यहां पर दोबान में करते हैं तो नूर के उपर तश्दीद आएगा यह है पत्थर तेके उपर आएगा तश्दीद इसी तरह से प्यारे बच्चों जो आज का सबक हमने बढ़ा इसमें हमने सीखा ये जो तश्दीद है ये ऐसी जगा पर इस्तिमाल होता है जहां पर हुरूब दो हो यानि आवाजे दो इस्तिमाल होती हो लेकिन जब इसको मिला के लिखते हैं तो तश्दीद का इस्तिमाल करेंगे और वही आवाज जहां पर तश्दीद आता है वो हुरूफ हम दो बार लिखते हैं तो आज की क्लास में बस इतना ही इंशालला अगली क्लास में फिर से आप से मुलाकत होगी तब तक के लिए लगा खाफिस जादा